नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए एक और Current Affair की रिवीजन सीरीज स्टार्ट करते हैं। ये मतलब कि revision series dailycurrentaffairs का एक निचोड़ होता है, ठीक है। तो इस Current Affair में मतलब आपके लिए इम्पॉर्टेंट ही Current Affair मैं आपके लिए लाया हूँ, जो आने वाले एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की Current Affair. इसमें आपका पहला क्वेश्चन है हिमाचल दिवस। हिमाचल दिवस 15 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। और ये 15 अप्रैल को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि हिमाचल 15 अप्रैल 1948 को प्रांत के रूप में अस्तित्व में आया था। मतलब कि 1948 में ये एक प्रांत के रूप में अस्तित्व में आया था, ना कि एक राज्य के रूप में। इसके बाद 26 जनवरी 1971 में ये हिमाचल, हिमाचल प्रदेश राज्य के रूप में आया, अस्तित्व में आया। मतलब कि 1971 में 26 जनवरी 1971 के एक राज्य के रूप में आया अस्तित्व में, ठीक है। और ये एक 1970 एक्ट के तहत आया था राज्य के रूप में, ठीक है। इसी कारण, इसी कारण की मतलब इसी कारण 15 अप्रैल को ये मतलब कि 15 अप्रैल को ही ये प्रांत के रूप में आ तो गया ही था एक इंडिया के अस्तित्व में, ठीक है। तो इसी कारण 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाते हैं। अच्छा, यूपी दिवस छब्बीस चौबीस जनवरी को मनाते हैं, ठीक है। जरूर याद कर लेना, यूपी के लिए इंपॉर्टेंट है कि यूपी दिवस 24 जनवरी को मनाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है वाटर कॉन्क्लेव 2022। वाटर कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन डिब्रूगढ़ असम में किया जा रहा है और ये 11 से 12 अप्रैल को डिब्रूगढ़ असम में इसका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में जलमार्गों की क्षमता का विकास करना। मतलब कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया के जो हमारे स्टेट हैं उसमें जलमार्गों की क्षमता का विकास करना वाटर कॉन्क्लेव 2022 का उद्देश्य है। और इसमें सहायक है फिक्की, इसमें मतलब कि इस कॉन्क्लेव में सहायक कंपनी होगी फिक्की, ठीक है। तो जरूर याद कर लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट Current Affair है। आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है आपका वायुसेना marshal Arjan Singh memorial hockey tournament. एक हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन किया जा रहा है जिसका नाम है वायुसेना marshal Arjan Singh memorial hockey tournament. इसका थर्ड संस्करण चंडीगढ़ में किया जाएगा, ठीक है। मतलब कि चंडीगढ़ में इसका थर्ड संस्करण किया जाएगा, ठीक है। तो जरूर याद कर लेना आपके लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम। ये कार्यक्रम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं स्टार लगा दे रहा हूँ इस पर, ठीक है। तो इसे जरूर याद कर लेना, आपके एग्जाम के लिए, सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये, ये स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम 12 अप्रैल को स्टार्ट हुआ है और इसमें चौदह राज्य और चौदह राज्य और यूनिट यूनियन टेरिटरी जो हैं, चौदह राज्य और यूनियन टेरिटरी टोटल मिला के इन, इनके 126 शहरों में ये स्टार्ट किया गया है, ठीक है। तो जरूर याद कर लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये कार्यक्रम आवास एवं शहरी मंत्रालय द्वारा स्टार्ट किया जा रहा है, ठीक है।
जरूर याद कर लेना। कार्यक्रम का नाम क्या है? स्वनिधि, स्वनिधि से समृद्धि कार्यक्रम। ये एक सौ चौदह राज्य यूनियन टेरिटरी, चौदह राज्य और यूनियन टेरिटरी के 126 शहरों में स्टार्ट किया गया है और ये आवासी, आवासीय एवं शहरी मंत्रालय द्वारा स्टार्ट किया गया है। इसी में एक योजना आई है, इसकी स्वनिधि से स्वनिधि योजना इसमें शामिल है। यह स्वनिधि योजना, योजना क्या है? स्वनिधि योजना में स्ट्रीट वेंडर्स, इसमें मतलब कि स्वनिधि योजना का उद्देश्य था, इसका उद्देश्य था स्ट्रीट वेंडर्स को आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर मतलब बनाना। मतलब कि इस स्वनिधि योजना का पूरा नाम था स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर योजना, ठीक है। ये 1 जून 2020 से स्टार्ट हुई थी और इसमें क्या था, इसमें स्ट्रीट वेंडर्स को आर्थिक सहायता दी जानी थी, इसी कारण ये स्वनिधि योजना स्टार्ट की है। तो मतलब कि ये योजना इसी कार्यक्रम में सम्मिलित है, ठीक है। तो जरूर याद कर लेना, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है laser missile defence system. Laser missile defence system, इसका सफल परीक्षण इजराइल ने अभी किया है, ठीक है। और लेजर मिसाइल डिफेंस सिस्टम को आयरन बीम भी कहते हैं, आयरन बीम इस मतलब कि इसको कहते हैं, ठीक है। तो जरूर याद कर लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Neptune anti ship cruise missile. Neptune anti ship cruise missile ये यूक्रेन की एक मिसाइल है और इसका विकास 2014 में किया गया था, ठीक है। तो जरूर याद कर लेना, इस मिसाइल को पूछा जा सकता है कि anti, anti ship Neptune cruise missile किस कौन से देश की मिसाइल है, ये यूक्रेन की एक मिसाइल है, ठीक है। जरूर याद कर लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसी प्रकार आपके लिए मैं आपके लिए रिवीजन सीरीज Current Affair की लाता रहूँगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।